अब हम लोग चलते हैं न्यास पर। न्यास दो प्रकार का दिया गया है बुक में। एक होता है उंगलियों का नास न्यास, उसको कहते हैं कर न्यास, कर मतलब आपके हाथ। और एक होता है अंग न्यास, अंग मतलब बॉडी के छह पार्ट्स, ठीक है। तो पहले कर न्यास, तो ये आपकी उंगलियां हैं, तो पहले हम शुरू करेंगे अंगूठे से। एंग अंगुष्ठाभ्याम नमः, ठीक, उंगली को घुमाया, एंग अंगुष्ठाभ्याम नमः। फिर तर्जनी, ये तर्जनी है, क्लीं तर्जनीभ्याम नमः। फिर मध्यमा, बीच वाली उंगली, सौह मध्यमाभ्याम नमः। फिर अनामिका, तीसरी उंगली, एंग अनामिकाभ्याम नमः। फिर कनिष्ठिका, क्लीं कनिष्ठिकाभ्याम नमः। सौह करतल करपृष्ठभ्याम नमः। हो गया आपका न्यास। पहले अंगूठा, फिर तर्जनी, फिर मध्यमा, फिर अनामिका, फिर कनिष्ठिका, करतल, करपृष्ठाभ्याम नमः। अब हम लोग अंग न्यास करते हैं। अंग में ऐं हृदयाय नमः, हृदय, क्लीं शिरसे स्वाहा, सिर, सौह शिखा, शिखा, ठीक है, जहां शिखा बंधन होता है, शिखाय वषट। फिर कवच, शोल्डर, ऐं कवचाय हुं, क्लीं नेत्र त्रयाय, तीन नेत्र है हमारे, एक दो तीन, नेत्र त्रयाय वौषट। सौह, अब है अस्त्राय फट। तो अस्त्र के लिए हम लोग ऐसे लेते हैं, बंदूक के जैसे हमारा अस्त्र है। <laughs> सौह अस्त्राय फट, तो अस्त्र हमारा गया बाएं कंधे से, उल्टे डायरेक्शन में गया अस्त्राय फट। उसके बाद आता है भूर्भुर सुरोमती दिग्बंधः, भूर्भुव स्वरोमति यानी कि हमने दिग्बंध किया, मतलब हमने अपने सारे डायरेक्शंस को, आठ डायरेक्शन, दस डायरेक्शन है, ऊपर भी और नीचे भी, और आठ डायरेक्शन आजू बाजू, वो हमने सारे जो दिशाएं हैं सबको हमने बंद किया। हमने सबको कहा कि जो भी हमारे लोग, जो भी हम हमारे साधना को डिस्टर्ब करने आने वाले हैं, सब लोग आप लोग दूर रहो, कोई आजू बाजू आना मत। तो हमने ऐसे cut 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 किया वाला दूर। <laughs> ठीक, तो छह अंगों को हमने अभी न्यास से पवित्र किया। क्या छह अंग थे? हृदय, शिर, शिखा, कवच, कवच यानी कंधे, हम्म, तीन नेत्र, फिर अस्त्र लिया, हमारा अस्त्र, <laughs> अस्त्र को लेकर के हमने फट किया कि हम कितने पावरफुल हैं, कोई हमसे मैस नहीं करना। <laughs> कोई मैस नहीं करना मतलब कि कोई हमें तकलीफ नहीं देना, कोई भी लोग जो भी यहाँ पर हैं ब्रह्मांड में, हम माँ के जप कर रहे हैं, तो आप लोग अब अपने अपने जगह में जाइए, दूर रहिए। भूर्भुव स्वरोमति दिग्बंधः, मतलब पाताल से लेकर के स्वर्गलोक तक भी कोई भी हमारी साधना को अब ले नहीं सकता, अब हम माँ की साधना में लग रहे हैं। तो ये इसका अर्थ हुआ। हम क्यों करते हैं ये सब कुछ? पवित्रीकरण के लिए। हमारी उंगलियां पवित्र हो, अब हम साधना करने वाले हैं, जप करने वाले हैं, अर्चना करने वाले हैं, हमारा हृदय पवित्र हो, हमारा पूरा अंग प्रत्यंग पवित्र हो, इसलिए हम इस भावना से इसको हम करते हैं। ये मैंने आपको पुस्तक में जैसा लिखा गया है वैसा मैंने आपको बताया। अब कुछ कुछ पुस्तकों में अलग अलग थोड़ा थोड़ा वेरिएशन होगा, लेकिन कोई गलत नहीं होगा, सब सही ही होंगे। ठीक, अब किसी को ये सब कुछ नहीं आ रहा है, इतना समझाने के बाद भी, वीडियो बनाने के बाद भी कई बार लोगों को मैंने देखा है कॉन्फिडेंस नहीं आता कि हम सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, पता नहीं कुछ गलत कर रहे हैं, गलत कर दिए तो क्या हो जाएगा। लोगों ने कहा है दीक्षा नहीं ली फिर भी हम कर रहे हैं। <laughs> तो जिनको कॉन्फिडेंस नहीं आता, जो या जिनको लग रहा है नहीं हमसे कुछ गलती हो गई तो क्या, तो या किसी किसी को पढ़ने नहीं आता, तो हमारे गुरुदेव मेरे पिताजी परम पूज्य स्वामी दिव्य चेतनानंद जी ने और उनकी गुरु परंपरा में सबने इसको सरल बना दिया। बोले क्योंकि कई लोग गांव वगैरह से आते थे, ऐसे देहाती होते थे, जिनको ये सब नहीं समझ में आता था, उंगली को ऐसे करो फटफुट नहीं समझ में आता था उनको, नमः स्वाहा ये सब क्या चल रहा है कुछ नहीं समझ में आता था। तो पिताजी ने सरल बना दिया। बोला अब मैं आपको सरल विधि बताती हूँ, तीन लोगों को याद करना। हे श्री गुरुवे नमः, श्री गणेशाय नमः, श्री भैरवाय नमः। हे गुरुदेव आपको नमस्कार है, हे गणेश जी आपको नमस्कार है, हे भैरव जी आपको नमस्कार है।
हे गायत्री माता, आपको नमस्कार है। गायत्री मंत्र सबको आता है। ओम भूर्भुवः स्व तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हो गया। फिर आप संकल्प ले लीजिए, हे माँ, हे ललितांबिका, हम ये जप करने वाले हैं, आप हम पर कृपा कीजिए। अब न्यास करना है तो, तो उंगलियों में करना है, तो एक मंत्र लेना, एंग ह्रींग श्रींग। रिपीट करो, एंग ह्रींग श्रींग। कुछ लोग बोलेंगे नहीं हमारे यहाँ तो एम ह्रीम श्रीम बोलते हैं, वो भी सही है। एम ह्रीम श्रीम भी सही है, एंग ह्रींग श्रींग भी सही है। संस्कृत के कुछ ग्रामर के रूल्स होते हैं, उसके हिसाब से दोनों सही हैं। हमारे परंपरा में हमको एंग ह्रींग श्रींग दिया गया है, इसलिए मेरे मुख से आप बार बार एंग ह्रींग श्रींग ही सुनेंगे। ठीक, तो आप ये मंत्र याद कर लेना। अब आप न्यास करेंगे, कैसे करेंगे सरल वाला न्यास? एंग ह्रींग श्रींग, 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 एंग ह्रींग श्रींग। अगर ये भी नहीं होता, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, छह बार आप कर लीजिए। फिर पूरे शरीर को करना, नीचे पैर से लेकर के सर तक, फिर सर से लेकर पैर तक, आगे तीन बार, पीछे तीन बार भावना से। ठीक, सो पैर से, पैर के अंगूठों से एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, सर पे आ गए। फिर नीचे आइए पैर के अंगूठे तक, फ्रंट में एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग। फिर एक बार ऊपर आइए, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग। अब भावना कीजिए कि पीछे से भी यही मंत्र चल रहा है आपके अंदर, सर से लेकर के पैर तक। एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग, एंग ह्रींग श्रींग। हो गया आपका न्यास। सरल मेथड है ना। क्या करेंगे? गुरुदेव को नमस्कार, गणेश जी को नमस्कार, भैरव जी को नमस्कार, गायत्री मंत्र पढ़ना है। फिर अपना मन से अपनी भावना और अपनी इच्छाएं व्यक्त करके माँ को नमस्कार करना है। फिर छह बार हैंग रिंग श्रिंग हाथों पर और छह बार ऊपर से नीचे हैंग रिंग श्रिंग हो गया।